किसान भाइयों, आपने तो गिलकी, नेनुआ, घिवरा को जाना होगा। आपके तरफ क्या नाम से जाना जाता है, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ऐसे तो ये मेरे इधर घिवरा या नेनुआ के नाम से जाना जाता है, कहीं कहीं गिलकी के नाम से भी जाना जाता है। और ये बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने वाला फसल है और इसका सब्जी खूब लोग खाते हैं और इसका सब्जी ही बनता है। सब्जी तो इतना अच्छा बनता है जो आप जान के चौंक जाइएगा। और इसमें बहुत सारा वैरायटी आने लगा है और बहुत सारा वैरायटी बहुत सारे पैटर्न में आ रहे हैं। और वैरायटी का चुनाव आपको को अपने क्षेत्र के नर्सरी के हिसाब से कर सकते हैं, मतलब आपके क्षेत्र में जैसा बिक रहा होगा वैसा कीजिए। और इसमें एक ब्लैक वाला आता है, एक वाइट वाला आता है। ए टू जेड जानकारी मैं दूँगा। इसका खेत का चुनाव कैसा कर सकते हैं, बीज का चुनाव सबसे महत्वपूर्ण होता है। कौन सा बीज आप चुनाव कीजिएगा उससे ही आपका फ़ायदा और नुकसान का पता चलता है। अगर आप अच्छा कंपनी का बीज चुन लिए तो आप उसी में आपका अच्छा फ़ायदा हो जाएगा। अगर ना तो ऐसे कोई भी कंपनी का चुन लीजिएगा तो पता चलेगा आप बर्बाद हो गए और आप ये लगाएँ और दूसरा ही मतलब खर्चा भी ना निकल पाया। ये देखिए, एक मतलब छोटा सा लत्तर इसका होता है जो इसमें आपको दस बारह नेनुआ आराम से मिल जाता है। ये कितना छोटा है और इससे पहले भी इसमें मिला हुआ है। ये हाइब्रिड है और ये ऐसे तो मैं इसका वाइट वाला है और एक ब्लैक वाला आता है इसी में, और एक थोड़ा लंबा इससे आता है और एक थोड़ा इससे छोटा भी आता है ब्लैक में करके, वो देसी वाला होता है। वो भादो मतलब बरसात के समय हमारे यहाँ होता है। आपके क्षेत्र में कब होता है मुझे उतना तो नॉलेज नहीं है, आपके क्षेत्र में कब होगा उसका कमेंट आप बता सकते हैं। वो ब्लैक वाला जो देसी वाला होता है वो कैसे होता है। और मेरे यहाँ तो नेनुआ के साथ सिर्फ लौकी नहीं लगाया जाता है, ऐसे बी एन आर का आलोक का के आता है, वो बहुत सुंदर मतलब आजकल आने लगा है और इसका भी मांग बहुत ज़्यादा है बी एन आर का आलोक का। और उसका सीड का चुनाव आप कर सकते हैं, कोई भी ऑनलाइन शॉप पे जाइए, इफ्को में आ जाइए या ऑनलाइन बिग हाट या कोई भी कंपनी का साइट पे जाइए, गूगल पे सर्च कीजिए जो कंपनी का बीज लेना है, बी एन आर आलोक या वसुधा करके आता है एडवांटा कंपनी का, इसका भी बहुत ज़्यादा मांग रहता है और ये भी हाइब्रिड है और ये लगाने में आपको बहुत फ़ायदा होता है। और ये सब जितना मैं बताऊंगा ये पचपन दिन में आपका फल देना स्टार्ट कर देगा, फल फूल। और इसमें वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग ज़्यादा करें। आप खेत का चुनाव असली दोमट मिट्टी वाला करें और साइन करके आता है, एफ वन वेराइटी आता है, नक्सट्रा नक्सट्रा करके आता है। ऐसे तो चुनाव करने के लिए दोमट मिट्टी होना चाहिए और अच्छी तरह मिट्टी से जुताई करवा दे खेत का। और इसमें साठ के जी डी ए पी यूरिया और चालीस के जी डी ए पी और तीस के जी पोटास दीजिए, एक के जी माइक्रो न्यूट्रेंट दीजिए, एक के जी या चार के जी के करीब सीवीड का फर्टिलाइज़र दीजिए और इतना ज़्यादा दे के आप चारों तरफ मिट्टी को अच्छी तरह से मिला के और रोटावेटर फौरा से इसको इधर उधर करवा दें। ऐसे बी एन आर का आलोक भी बहुत अच्छा कंपनी है और इससे पूरा मतलब करवा सकते हैं और उस पर मेड़ बनवा दीजिए। मेड़ पाँच से पाँच फीट की दूरी पे आप लगा सकते हैं। इसके साथ आप मेथी का फसल ले सकते हैं नीचे में, क्योंकि ये छोटा प्लांट पैंतीस दिन तक ये तो बड़ा ही नहीं होगा, तब तक मेथी कट जाएगा। या आप धनिया का प्लांट ले सकते हैं, मतलब दो गो फसल इसके साथ लीजिए जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। बासफ कंपनी मतलब ईस्ट वेस्ट कंपनी का आता है और ये भी एफ वन वेराइटी है, इसका भी बहुत ज़्यादा मांग रहता है। ईस्ट वेस्ट का दो तीन वेराइटी आता है, आप चुनाव कर लीजिए आपके क्षेत्र में कौन सा वेराइटी ज़्यादा चलता है। और देखिए ये कितना सुंदर है और कितना ज़्यादा फल रहा है। ऐसे ही फल आने के लिए आपको उतना खाद देना ही होगा और अच्छा तरह से बराबर निराई गुड़ाई करवाना होगा। लाइन से लाइन के दूरी पाँच फीट रखिए और एक डंठल के सहारे उसे लटका दीजिए। मैं जैसे लगाया हूँ इधर उधर करके मेरा लग गया है, क्योंकि मुझे थोड़ा ही दूर में लगाना था। और आपको इसमें भिंडी का भी मैं फसल लिया हूँ और इससे पहले ये निकालने से पहले मैं इसमें धनिया का ले लिया था और भिंडी भी लगा दिया था। कुछ दूर धनिया कुछ दूर भिंडी लगाया था। आप जैसा हो वैसा कीजिए। और बीच बीच इसका प्लांट से प्लांट की दूरी पाँच फीट रखिए और लाइन से लाइन की दूरी सात फीट रखिए या तीन फीट भी रखिएगा। हाइब्रिड वाला खूब अच्छा तरह से चलता है और हाइब्रिड वाला में एक भी आपका नहीं मरेगा। और दस ग्राम एक सौ अस्सी ग्राम से नब्बे एक सौ नब्बे ग्राम आपको लगेगा। आप अच्छी तरह से एक एकड़ के लिए आप बीज चुनाव कर लीजिए, कोई अच्छा कंपनी का कीजिए। और इसको पानी देने का बात करें तो पंद्रह बीस दिन पे पानी दीजिए। और आप जितना हम खाद बताए थे वो सब खाद डालिए। और इसमें सबसे अच्छा है वो आप मीरा कुलान रोगर का स्प्रे करते रहिए। मतलब जब फूल देना स्टार्ट करें तो मीरा कुलान रोगर का स्प्रे कीजिए, उसी का स्प्रे कीजिएगा। और एक फंगिसाइड अगर उसमें साफ या कोई भी चैम्पियन या कोई सा भी मिला लीजिए, फंगिसाइड सिस्टमेटिक फंगिसाइड मिला दीजिए, उसका भी दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से मिला दीजिए और आराम से उसका भी स्प्रे कर दीजिए। और तीनों चीज़ का मिला के स्प्रे कीजिएगा, बार बार कीजिए, पंद्रह बीस दिन पे कीजिए और खूब अच्छा तरह से उत्पादन ले लीजिएगा। ऐसे तो नेनुआ ऐसे ही हो जाता है मेरे क्षेत्र में और इससे ज़्यादा स्प्रे की ज़रूरत नहीं होती, उतना ज़्यादा जो चाहेंगे उतना नहीं। मेरे यहाँ वाइट वाला भी खाया जाता है और एक ब्लैक टाइप का आता है वो भी खाया जाता है और इसका मांग भी बहुत ज़्यादा रहता है। अभी तो मेरे यहाँ तीस रुपये के जी के हिसाब से बिक रहा है, लेकिन मेरे पास अभी उतना ज़्यादा नहीं हो रहा है, उत्पादन भी नहीं आ रहा है।
और कहीं कहीं तो नेनुआ के साथ करेला लगाया जाता है, सिर्फ लौकी छोड़ के। और इसमें अगर उस समय आप सीवीड फर्टिलाइज़र और माइक्रो न्यूट्रिएंट दिए होंगे तो आप जैसे ही स्प्रे कीजिएगा तो ये लहलहा के और ये फसल अच्छा तरह से मतलब बहुत बड़ा हो जाएगा और अच्छा तरह से फल देगा। और आपको अप्रैल महीने में, अभी जो महीना चल रहा है इसमें आराम से आप लगा सकते हैं। अप्रैल में लगाइए, मई में लगाइए, जून में लगाइए, सालों भर ये लगता है हाइब्रिड।